आज हम ये टॉप से Bag बनाएंगे। ये इसकी एम्ब्रॉयडरी है, इसका भी हम उपयोग करेंगे। ये शॉर्ट टॉप है, प्रेस करते समय यहाँ प्रेस लगी थी तो इसकी हम Bag बनाएंगे। ये देखिए, ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया। ये फैब्रिक थोड़ा सा पतला है तो कट करते समय अगर कपड़ा हिलता है तो यहाँ आप पेपर कैनवास, ये बहुत पतला एक कैनवास आता है, पेपर कैनवास से भी पतला कैनवास है ये, तो ये आप ऐसे प्रेस करके जोड़ सकते हैं और इसके बाद हम कटिंग करेंगे। देखिए ऐसे हमने ये एक पीस लिया और इसका मेजरमेंट है पंद्रह इंच बाय बाईस इंच। यहाँ हमने फोल्ड किया। आप छोटी छोटा बड़ा पीस ले सकते हैं, जो फैब्रिक का जितना पीस कट हुआ उतना मैंने लिया है। मैं थोड़ी सी बड़ी ही Bag बनाना चाहती हूँ, ये स्लिंग Bag हम बनाएंगे। देखिए हम इसके ऊपर यहाँ कॉर्नर पर जो फोल्ड साइड है यहाँ नीचे से डेढ़ इंच का मार्क करेंगे, डेढ़ इंच, और यहाँ इतना सिलाई में जाएगा, पाव इंच और एक लाइन जितनी सिलाई में जाएगी। तो यहाँ से हम डेढ़ इंच लेंगे, ये जो मार्क किया है वहाँ से हम डेढ़ इंच लेंगे, एक बॉक्स बनाएंगे। ऐसा ही बॉक्स हम यहाँ बनाएंगे। देखिए इसे हमने दोनों कॉर्नर के ऊपर मार्किंग किया। इसके बाद ये ऊपर की साइड है, ऊपर की साइड ये पंद्रह इंच की साइड है, यहाँ हम एक इंच का मार्क करेंगे, एक इंच का ऐसा ही मार्क हम यहाँ करते हैं। और ये एक इंच का मार्क यहाँ यहाँ तक जोड़ेंगे, ऐसे ऐसे ये यहाँ से यहाँ तक जोड़ेंगे, ऐसा ही यहाँ। देखिए ऐसे हमने ये पीस बनाया है ऐसे। देखिए सबसे पहले हम ये जो एम्ब्रॉयडरी का पार्ट था इसका हम पॉकेट बनाएंगे। ये इसका मेजरमेंट है, ये आप छोटा बड़ा ले सकते हैं, जैसा फैब्रिक था वैसा हमने लिया। Nine inch by six inch का ये पीस हमने लिया। ये सीधी साइड, अस्तर की सीधी साइड हम एक के ऊपर एक रखेंगे, सिलाई करेंगे, इतनी space हम छोड़ेंगे। देखिए ऐसे हमने चारों साइड से सिलाई की, इतनी space हमने छोड़ी है। ये होने के बाद यहाँ कॉर्नर्स के ऊपर कटिंग करेंगे ताकि सीधी साइड करने के बाद ये कॉर्नर्स अच्छे से ऐसे कॉर्नर्स दिखते हैं। तो यहाँ से हम सीधी साइड करेंगे। देखिए ये सीधी साइड करने के बाद हम चारों साइड से सिलाई करेंगे। यहाँ मैं सीधी साइड करने के बाद प्रेस कर रही थी तो यहाँ थोड़ी सी इस्त्री लग के थोड़ा सा जल गया, तो हम यहाँ से एक ऊपर एक पैच बनाएंगे। ऐसे हमने लेस जॉइन की और चारों साइड से सिलाई की। ये हमने ग्यारह इंच के दो जिपर ली, इसके अंदर रनर डाला और रनर डालने के बाद ये आठ पीसेस लिए हैं। तो ये हम ऐसे जोड़ेंगे। ये पीस बनाने के बाद इसके पीछे कैनवास अटैच किया किया हुआ था, ऐसे कुछ पीसेस बचे थे उसमें से हमने ये पीस कट किए हैं। तो ये हम यहाँ जोड़ेंगे। रनर डालने के बाद यहाँ एक पीस, यहाँ एक, यहाँ सिलाई होने के बाद हम दोनों सीधी साइड करेंगे ऐसे और यहाँ टॉप स्टिच। और ये हमने दो इंच बाय डेढ़ इंच के पीसेस कट किए हैं, तो ये दो इंच की साइड हम यहाँ रखेंगे ऐसे। देखिए ऐसे हमने दोनों जिपर बनाए और ये जिप के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हमने कटिंग किया। और ये होने के बाद ऐसे यहाँ से सेंटर का मार्क और यहाँ पर भी हमने सेंटर का मार्क किया, ऐसे ही दोनों के ऊपर। ये होने के बाद ये दो अस्तर के पीसेस लिए हैं। अस्तर के लिए हमने कॉटन का ही फैब्रिक लिया है। इसका मेजरमेंट है बारह इंच, इसकी हाइट बारह इंच है और इसकी विड्थ पंद्रह इंच है। ऐसे ही इसका ये दूसरा लिया है पंद्रह इंच बाय बारह इंच। यहाँ हमने इसे फोल्ड किया और सेंटर का मार्क किया है दोनों साइड में, ऐसे ही इसके ऊपर। तो ये होने के बाद हमने यहाँ दो इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की है। ऐसे ही यहाँ पर भी दो इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की है। यहाँ आप एक साइड में भी पॉकेट जोड़ सकते हैं। तो हम ये जो लाइन ड्रॉ की है इसके ऊपर हम पहले कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ सेंटर का मार्क करेंगे दोनों के ऊपर, दोनों साइड में, ऐसे यहाँ और यहाँ पर भी सेंटर का मार्क किया। देखिए ऐसे हमने कटिंग किया। ये कटिंग होने के बाद रनर की साइड ऐसे रखी है और ये सेंटर का मार्क और ये सेंटर का मार्क हम ऐसे रखेंगे। देखिए ये अगर फैब्रिक थोड़ा सा एक्स्ट्रा होता है वो हम कट कर सकते हैं, लेकिन ये बराबर है। और ये जो हमने पीस लिए थे ये सेंटर का मार्क, ये अस्तर की सीधी साइड है, तो हम ऐसे रखेंगे।
ऐसे सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने सिलाई की। ये सिलाई होने के बाद ये अस्तर ऐसे अंदर की साइड में करते हैं और यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ हमने टॉप स्टिच किया। टॉप स्टिच होने के बाद ये अस्तर की दूसरी साइड हम यहाँ रखेंगे। ये सेंटर का मार्क और ये सेंटर का मार्क ऐसे रखा और इसके ऊपर ये मार्क ऐसे रखेंगे। यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने ये पीस जॉइन किया। इसके बाद ये सिलाई ऊपर की साइड में ही रहेगी। ये ऊपर का पीस ऐसे ऊपर की साइड में करेंगे, ये अस्तर नीचे रहेगा और ऊपर की साइड में भी हम इसी तरह से टॉप स्टिच करेंगे। जैसे हमने ये पीस जॉइन किया वैसे ही ये दूसरा पीस यहाँ जोड़ेंगे। देखिए ऐसे हमने दोनों साइड में ये पॉकेट्स जॉइन किए। ये पॉकेट्स जोड़ने के बाद कोई भी एक साइड में यहाँ हमने सेंटर का मार्क किया है। ये पॉकेट अभी तक ऐसा ही है, एक लाइन ड्रॉ की। ये पॉकेट हम ऐसे साइड में करेंगे, ऐसे रखा ऊपर की साइड में, और ये जो पॉकेट ये बनाया था ऐसे इसको ऐसे फोल्ड किया, सेंटर का मार्क किया और ये मार्क हम यहाँ रखेंगे ऐसे ऐसे, और तीन साइड से हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे ये हमने पॉकेट बनाया। पॉकेट बनाने के बाद ये ऐसे नीचे की साइड में किया और यहाँ से हम यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे ही इसके ऊपर ये पॉकेट नीचे की साइड में किया, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे दोनों साइड पॉकेट के हमने सिलाई करके जॉइन की। ये होने के बाद अगर आप चाहे तो रबर शीट इसके पीछे जोड़ सकते हैं, अगर ये फैब्रिक पतला है तो। हम चारों साइड से सिलाई करेंगे। ऐसे हमने रबर शीट जॉइन की और साइड से एक्स्ट्रा रबर रबर शीट हमने कटिंग की। इसके बाद ऐसे दोनों साइड हम जोड़ेंगे। दोनों साइड जोड़ने के बाद हम ये कॉर्नर्स के ऊपर भी ऐसे सिलाई करते हैं। ये दोनों साइड हम करेंगे, यहाँ और यहाँ। देखिए ऐसे हमने कॉर्नर के ऊपर सिलाई की। ये होने के बाद हम यहाँ से सीधी साइड करते हैं। देखिए ये हमने तैयार बेल्ट लिए हैं, थ्री इंच बाय डेढ़ इंच के दो है और दो हमने रिंग लिए हैं। ये हम ऐसे डालेंगे।
ऐसे, और यहाँ हम सिलाई करेंगे ऐसे ही ये दूसरा। देखिए ऐसे हमने ये दोनों यहाँ सिलाई की। सिलाई होने के बाद यहाँ सेंटर में ये दोनों सिलाई ऐसे साइड में करते हैं ऐसे, और यहाँ ऐसे जोड़ेंगे ऐसे ही ये दूसरा पीस यहाँ। देखिए दो हमने अस्तर के पीसेस लिए हैं। इसका मेजरमेंट है पंद्रह इंच बाय दस इंच। इसके ऊपर भी हमने इसी तरह से यहाँ से डेढ़ इंच और यहाँ से ये सिलाई से डेढ़ इंच, जैसे हमने फैब्रिक के ऊपर कटिंग किया ऐसा ही हम इसके ऊपर कटिंग करेंगे। यहाँ से एक इंच, यहाँ से एक इंच क्रॉस में हमने अटैच किया और ये हम यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हम कटिंग करेंगे। देखिए ऐसे हमने शेप दिया है। ये दो में से हम एक अस्तर का पीस लेंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर पॉकेट बना सकते हैं, एक विंडो पॉकेट हम बनाएंगे। इसके ऊपर हमने यहाँ सेंटर का मार्क किया, ऐसे फोल्ड किया, सेंटर का मार्क किया, ऊपर से एक इंच, ऊपर से एक इंच, दो मार्क किए हैं। और ये हमने तेरह इंच बाय आठ इंच का एक अस्तर का पीस लिया, तेरह इंच बाय आठ इंच का। इसके ऊपर भी हमने सेंटर का मार्क किया और ये अस्तर की उल्टी साइड है, ये हम ऐसे रखेंगे। ये सेंटर का मार्क और ये एक इंच का मार्क किया है, इसके ऊपर हम ऐसे रखेंगे, पिन से अटैच करते हैं। देखिए हमने इसके ऊपर मार्क किया है, यहाँ से एक इंच, यहाँ से एक इंच, यहाँ से एक इंच, यहाँ से एक इंच, ये अस्तर के ऊपर हमने मार्क किया। और ये बॉक्स हमने आधे इंच का बनाया, इसका भी सेंटर किया है और ये कॉर्नर पर क्रॉस। और ये जो बॉक्स बनाया है इसके ऊपर हम पहले सिलाई करेंगे। देखिए हमने ये बॉक्स के ऊपर सिलाई की और ये होने के बाद ऐसे ऐसे हम फोल्ड करेंगे और ये जो सेंटर का मार्क किया था इसके ऊपर हम पहले एक छोटा सा ऐसे कट करते हैं, ओपन करेंगे और ऐसे जो हमने क्रॉस में किया था वहाँ तक हम कटिंग करेंगे, यहाँ से और यहाँ से, ऐसा ही कट हम यहाँ करेंगे। ऐसे दोनों साइड कटिंग होने के बाद हम ये अस्तर अंदर की साइड में करते हैं। देखिए ये अस्तर हमने अंदर की साइड किया और ये होने के बाद आप चाहे तो इसके ऊपर ऐसे प्रेस कर सकते हैं। ये हमने आठ इंच की जिपर ली, ऐसे रनर डाला, रनर की साइड ऐसे रहेगी और ये हम इसके अंदर डालेंगे।
ठीक है। और इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने जीपर के ऊपर सिलाई की और ये सिलाई होने के बाद ही अस्तर का पीस ऊपर की साइड में करते हैं। ऐसे यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए ये जीपर हमने साढ़े ग्यारह इंच की ली है। यहाँ साढ़े ग्यारह इंच की ही जीपर हमें लेना है, या तो ग्यारह इंच की ले सकते हैं, लेकिन साढ़े ग्यारह इंच से बड़ी नहीं लेना है, क्योंकि हम इसको लॉक करेंगे दोनों साइड से, पाउन पाउन इंच हमें छोड़ना है। ये होने के बाद ये हमने दो इंच बाय डेढ़ इंच के ये पीसेस हमने लिए हैं। देखिए यहाँ से हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, लेकिन ये सिलाई करने से पहले हमने दोनों साइड से एक एक रनर डाला है, दो रनर डाले हैं। ये होने के बाद ये ऐसे किया, ऊपर की साइड में एक फोल्ड, ये इसे सिलाई के ऊपर आएगा। ऐसे ही यहाँ हम करेंगे। ऐसे हमने दोनों साइड से लॉक किया। लॉक होने के बाद जिपर के बाहर का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है ये हम ऐसे कट करते हैं। ऐसे ये हमने दो पीसेस लिए, दो इंच बाय तेरह इंच। इसके पीछे भी ये कैनवास हमने अटैच किया है। और ये होने के बाद ये पीस हम लेते हैं। यहाँ सेंटर का मार्क कर सकते हैं या तो दोनों साइड में हम सेम स्पेस छोड़ेंगे, ठीक है। ये होने के बाद यहाँ ये एक साइड हम यहाँ से रखते हैं, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने जॉइन किया। ये जोड़ने के बाद ये फैब्रिक और अस्तर दोनों ऐसे ऐसे करेंगे, यहाँ से भी और यहाँ से यहाँ तक हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। इसके बाद ऐसा ही हम दूसरा पीस जोड़ते हैं। दूसरा अस्तर का पीस लिया, इसके ऊपर ऐसे रखा, बीच में दोनों साइड में सेम स्पेस छोड़ी, या तो सेंटर का मार्क कर सकते हैं। ये दो इंच बाय तेरह इंच का पीस इसके ऊपर रखा, इससे यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद इसके ऊपर भी हम इसी तरह से टॉप स्टिच करेंगे। ये अस्तर ऐसे लिया, यहाँ टॉप स्टिच। देखिए ऐसे दोनों साइड टॉप स्टिच होने के बाद ऐसे फोल्ड हमें करना है ऐसे, और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे और इतनी स्पेस हम यहाँ छोड़ेंगे, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ यहाँ इतनी सिलाई की है, इतनी स्पेस हमने छोड़ी है।
इतनी, और यहाँ से सिलाई की है। ये होने के बाद ये Bag हम लेंगे, ये फ्रंट साइड है, ये बैक साइड है, तो ये बैक साइड है, तो ये जिपर हम ओपन करेंगे। ये सीधी साइड अंदर सीधी साइड है, इसके अंदर रखेंगे। अंदर रखने के बाद यहाँ ये सिलाई साइड में करते हैं और ये सिलाई ये सिलाई ये हम एक साथ में रखेंगे और ऊपर से हम सिलाई करेंगे। ऐसे यहाँ आने के बाद ये सिलाई भी ऐसी इसी तरह से हम दोनों साइड में करेंगे, ये सेंटर और यहाँ से सिलाई करेंगे। देखिए ऊपर से हमने सिलाई की, लेकिन ये साइड जोड़ने के बाद तुरंत हमें ये कॉर्नर्स भी इसी तरह से हमें जोड़ना है दोनों, जैसे हमने बैक के कॉर्नर्स जॉइन किए थे। देखिए ये कॉर्नर्स हमने जॉइन किए। ये जोड़ने के बाद यहाँ ऊपर से भी हमने सिलाई की। ये होने के बाद यहाँ से Bag बाहर निकालेंगे। यहाँ ये Bag बाहर निकालने के बाद ये कॉर्नर्स हम यहाँ ये अंदर की साइड में किया और इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे। देखिए यहाँ टॉप स्टिच किया और ये साइड हमने लॉक की। इसके बाद ये अस्तर अंदर की साइड में करते हैं। यहाँ ये जो पट्टी जॉइन की इतना इतने तक हमें ऐसे अंदर करना है। ये बेल्ट ऊपर रहेगा और ऐसे हम अच्छे से अंदर की साइड में करेंगे। देखिए हमने यहाँ तक अंदर किया ऐसे। ये होने के बाद अब ऐसे मशीन में रखेंगे और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे ऐसे पूरे यहाँ से यहाँ तक। देखिए यहाँ हमने एक दाब की सिलाई पूरे राउंड में दी है। बहुत सुंदर सी ये टॉप की Bag बनी है। लास्ट एक सिर्फ इसका हम बेल्ट जोड़ेंगे तो Bag हमारी कंप्लीट हो जाएगी। ये हमने साठ इंच का तैयार बेल्ट लिया। अगर आपके पास फैब्रिक बड़ा है तो आप फैब्रिक का बेल्ट भी बना सकते हैं। देखिए यहाँ से ऐसे बाहर निकाला एक फोल्ड और यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने बेल्ट के ऊपर सिलाई की, तो ये सिलाई होने के बाद ऐसे ही हम दूसरी साइड आएंगे। ये फ्रंट साइड है तो ये साइड में अंदर से बेल्ट बाहर निकालेंगे ऐसे। यहाँ आने के बाद ये साइड यहाँ हमने सिलाई की थी तो ये यहाँ से अंदर डालेंगे, यहाँ से बाहर निकालेंगे।
ऐसे, और दूसरी साइड में बाहर से हम अंदर करेंगे। देखिए ऐसे एक फोल्ड और यहाँ सिलाई करेंगे। देखिए ये सुंदर सी Bag हमारी तैयार हो गई। यहाँ हमने सिलाई की तो ये बेल्ट हमारा तैयार हो गया। यहाँ आप ये Bag शोल्डर Bag की तरह भी यूज कर सकते हैं, ये छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ देखिए फ्रंट साइड में इतना बड़ा एक पॉकेट हमने बनाया और एक सिंपल पॉकेट है। इसके बाद ये अंदर की साइड में ये इतनी बड़ी Bag है और ये एक जिपर का पॉकेट। इसके बाद यहाँ बैक साइड में भी हमने एक बड़ा सा पॉकेट बनाया था। ये मैंने मेरे लिए Bag बनाई है क्योंकि ये टॉप मेरा बहुत सुंदर था, लेकिन इस्त्री से एक साइड में थोड़ा सा जल गया था। तो ये Bag मैंने बहुत साल यूज़ की। जिपर भी बहुत सुंदर है, लेकिन यहाँ ज़्यादा यूज़ करने से ये यहाँ से ख़राब हो गई। तो ये मैंने मेरे लिए Bag बनाई है। ऐसे आप भी आपके पास पुराना कुर्ता रहेगा उसकी आप Bag बना सकते हैं।